हेलो, जय हिंद दोस्तों, मैं शुभम आपका स्वागत करता हूं आपके अपने इस YouTube channel Shubham E classes में। डेली सुबह 10 बजे हमारी क्लास होती है और आज की क्लास में हम GK GS section wise discuss करने वाले हैं। यानी कि सेक्शन एक में आपका सामान्य ज्ञान होगा जिसके 15 प्रश्न होंगे और सेक्शन बी में आपका सामान्य विज्ञान होगा जिसके भी 15 प्रश्न होंगे। टोटल आपके 30 प्रश्नों का टेस्ट लगेगा बिल्कुल पैटर्न के अकॉर्डिंग। तो मैं उम्मीद करूंगा सेशन आपको हेल्पफुल लगेगा। सभी प्रश्न एक्सपेक्टेड और इम्पोर्टेंट है। अपना सभी को कंप्लीट टेस्ट लगाना है। चलिए अपनी क्लास स्टार्ट करते हैं। तो देखिएगा प्रश्नों की संख्या 30 है और टारगेट आपको यहाँ पे मिल रहा है 25 क्वेश्चन ठीक करने का। पहला प्रश्न आपके सामने स्क्रीन पर है, जल्दी से सभी को आंसर देना है। सामान्य ज्ञान 1 से 15। प्रथम विधि निर्माता कौन है? Who is the first law maker? Option आपके सामने है मनु, चाणक्य, हर्ष, चंद्रगुप्त या फिर हरिसेन। आंसर मैच करेंगे। अगर आप सभी ने ऑप्शन ए को आंसर दिया है मनु, तो आपका आंसर बिल्कुल करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर सेकंड है जी आपके सामने, नागानंद का रचनाकार कौन था? Who was the creator of Naganand? Banabhatta, Harshavardhana, Bhavabhuti या फिर विशाखा दत्त। जल्दी से आंसर दीजिएगा। मैं उम्मीद करूंगा सभी का आंसर इस प्रश्न का भी बिल्कुल करेक्ट होगा। नागानंद के रचनाकार थे हर्षवर्धन। आपका ऑप्शन बी जो है वो बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर थर्ड आपके सामने, किसने इक्तादारी प्रथा चलाई थी? Who carried out the iqtadari system? Option आपके सामने है, अगर आपको समय चाहिए तो सेशन को ज़रूर रोकिएगा। ऑप्शन है आपके सामने फिरोज शाह तुगलक, मोहम्मद बिन तुगलक, इल्तुतमिश या फिर अकबर। तो इक्तादारी प्रथा की शुरुआत इल्तुतमिश के द्वारा की गई थी। क्या सभी ने ऑप्शन सी को आंसर किया है? ऑप्शन सी जो है ये आपका राइट आंसर होगा। सभी को आंसर मैच करने हैं मेरे साथ और लास्ट में सभी का स्कोर कमेंट बॉक्स में चाहिए। इन 30 प्रश्नों के बाद आपको लास्ट में क्वेश्चन नंबर 31 मिलेगा होमवर्क के लिए, तो होमवर्क भी सभी को लेकर जाना है। क्वेश्चन नंबर 4 है, प्रसिद्ध चार मीनार का निर्माण किसने करवाया था? Who built the famous Char Minar? Option बोल रहा हूँ हैदर अली, टीपू सुल्तान, कुली कुतुब शाह या फिर औरंगजेब। तो प्रसिद्ध चार मीनार का निर्माण करवाया गया था कुली कुतुब शाह के द्वारा। ऑप्शन आपका सी राइट होगा। चार मीनार कहाँ पर है? तो हैदराबाद में है, ये ध्यान रखिएगा। चलें आगे, चलिए क्वेश्चन नंबर 5 हो रहा है आपके सामने डिस्कस। आसान सा प्रश्न, संविधान सभा की प्रारूप समिति में सदस्यों की संख्या कितनी थी? सिंपल सा प्रश्न है, जल्दी से आंसर दीजिएगा। ऑप्शन आपके सामने स्क्रीन पर हैं।
अगर आपने ऑप्शन बी को आंसर दिया है सेवन, तो आपका आंसर करेक्ट होगा। संविधान सभा की प्रारूप समिति में सदस्यों की संख्या सेवन थी। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स आपके सामने स्क्रीन पर। भारतीय संविधान की कौन सी विशेष व्यवस्था इंग्लैंड से ली गई है? Which special system of Indian constitution is taken from England? Option है संसदीय प्रणाली, सर्वोच्च न्यायपालिका, मूल अधिकार या फिर मौलिक कर्तव्य। तो इंग्लैंड से कौन सी व्यवस्था ली गई है? ऑप्शन आपका ए करेक्ट आंसर होगा, पार्लियामेंट्री सिस्टम, यानी कि संसदीय प्रणाली की व्यवस्था आपके इंग्लैंड के संविधान से ली गई है। क्वेश्चन नंबर सेवन डिस्कस हो रहा है, सभी को कंप्लीट टेस्ट लगाना है। क्वेश्चन नंबर सेवन, सूर्य के चारों ओर घूमने वाले पिंड क्या कहलाते हैं? What are the object that revolve around the sun? ग्रह, उपग्रह, क्षुद्र ग्रह या फिर पुच्छल तारा। राइट आंसर यहाँ पे आपका ऑप्शन ए होगा, प्लेनेट। सूर्य के चारों ओर घूमने वाले पिंड ग्रह कहलाते हैं। क्वेश्चन नंबर एट आपके सामने रहेगा स्क्रीन पर। इनमें से कौन सा एक आग्नेय शैल का उदाहरण है? Which of the following is an example of igneous rock? Option है basalt, granite, slate, dolomite. Answer दीजिएगा और देखिएगा कल संडे है और हर संडे को हमारा एक कंप्लीट मॉडल पेपर होता है पचास प्रश्नों का। तो सुबेरे दस बजे सभी को अपना कॉपी पेन लेकर तैयार रहना है। कल हमारा पूरे पचास प्रश्नों का मॉडल पेपर होगा। इसका जिन्होंने भी ऑप्शन बी आंसर दिया है ग्रेनाइट, उनका आंसर करेक्ट है। ग्रेनाइट जो है यह एक आग्नेय शैल है। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन है, किसे प्रकृति का सुरक्षा वाल्व कहा जाता है? What is the called the safety valve of nature? Option बोल रहा हूं, भूकंप, ज्वालामुखी, ओजोन परत या फिर पर्वत श्रेणियां। किसे प्रकृति का सुरक्षा वाल्व कहते हैं? सभी ने क्या ऑप्शन बी आंसर दिया है, वॉल्केनो। ज्वालामुखी को प्रकृति का सुरक्षा वाल्व कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर दस आपके सामने है जी स्क्रीन पर। विक्टोरिया जलप्रपात किस नदी से संबंधित है? Victoria waterfall is related to which river? Option सामने है, समय चाहिए तो सेशन को रोकिएगा। राइट आंसर जिन्होंने भी ऑप्शन डी को दिया है जाम्बेजी नदी, उनका करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर आपके सामने है इलेवन, निम्नलिखित में से कौन एक मरुस्थल नहीं है? Which one of the following is not a desert?
तो ऑप्शन यहाँ पे आप सभी का ए आ रहा है क्या? क्या सभी लोग ऑप्शन ए को आंसर कर रहे हो? थारू जो है यह मरुस्थल नहीं है, यह क्या है? एक जनजाति है। क्वेश्चन नंबर आपके सामने बारह, अमीर खुसरो किस शासक के दरबारी कवि थे? आसान प्रश्न है और ये प्रश्न पूछा भी जा चुका है। Amir Khusro was the court poet of which ruler? Chandragupta second, Alauddin Khilji, Qutubuddin Aibak, Harshavardhana. क्या आंसर कर रहे हो? क्या सभी ने ऑप्शन बी को आंसर दिया है? अलाउद्दीन खिलजी उनका राइट आंसर होगा। अमीर खुसरो अलाउद्दीन खिलजी के दरबारी कवि थे। क्वेश्चन नंबर तेरह, कथक कहाँ की नृत्य शैली है? Where is a Kathak dance style? Option है मणिपुर, ओडिशा, केरल, उत्तरी भारत। देखो एक तो है आपका कथक और एक होता है आपका कथकली। ये तो केरल की है। कथक की बात करेंगे तो ये उत्तरी भारत की रहेगी, आपका ऑप्शन डी करेक्ट आंसर होगा। यानी कि आप इसको बोल सकते हैं कि उत्तर प्रदेश की नृत्य शैली है कथक। क्या सभी ने ऑप्शन डी को आंसर दिया है? और देखिएगा कथक के एक प्रसिद्ध नर्तक है जिनका नाम है बिरजू महाराज। ये भी एग्जाम में पूछा जाता है कि बिरजू महाराज कौन सा नृत्य करते हैं, तो बिरजू महाराज कथक से संबंधित हैं। क्वेश्चन नंबर चौदह, विलायत खान किस वाद्य यंत्र से संबंध रखते हैं? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, सभी का आंसर करेक्ट होना चाहिए। Vilayat Khan is associated with which musical instrument? Option यहाँ पे आपका बी जो है वो बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, सितार। क्या सभी ने ऑप्शन बी को आंसर दिया है? और देखिएगा जो भी स्टूडेंट नए हैं और वो डेली क्लास अटेंड कर रहे हैं, डेली हमारे कभी तीस प्रश्नों की क्लास होती है, कभी ट्वेंटी फाइव। अगर एक से डेढ़ महीना क्लास आप अटेंड कर लोगे तो आपको खुद पता लग जाएगा कि आपकी जीके और जीएस में कितनी अच्छी पकड़ हो गई है। ये आपको पता नहीं लगेगा, ये आपके बैक एंड में चीज़ें होती हैं। डेली क्लास करने से आपका ऑटोमेटिक माइंड डेवलप होता है। ये आप जब कभी टेस्ट लगाओगे एक डेढ़ महीने बाद और अब आपका लेवल कितना है, एक डेढ़ महीने बाद आपका लेवल कितना है, उसमें बहुत फ़र्क होता है। बस रेगुलरिटी ही आपको बनाए रखनी है। और क्लास के साथ साथ आप अपनी बुक से भी पढ़ा करो, है ना। हंड्रेड परसेंट क्लास पे डिपेंड नहीं रहना है। हमारी क्लासेस सिर्फ आपकी हेल्प करने के लिए होती हैं, आपकी प्रैक्टिस के लिए होती हैं। आपके पास एक अच्छी बुक ज़रूर होनी चाहिए जिसको आपको दिन में दो से तीन घंटे पढ़ना ही पढ़ना है। बाकी एक स्पेशल वीडियो आप बोलोगे तो टाइम टेबल के ऊपर लेके आ सकता हूँ मैं।
कि तैयारी कैसे करनी है, किस सब्जेक्ट को कितना टाइम देना है और टोटल एक दिन में आपको कितनी तैयारी करनी है। अगर आपके कमेंट आएंगे अच्छे तो हम टाइम टेबल के ऊपर भी बात करेंगे कि आपको किस तरह से army ki taiyari करनी है रिटर्न की। क्वेश्चन नंबर पंद्रह का आंसर दे दो पहले। बद्रीनाथ धाम कहाँ अवस्थित है? Where is Badrinath Dham located? Option B correct होगा, उत्तराखंड। जिन्होंने ऑप्शन बी को दिया है उनका आंसर राइट है। क्वेश्चन नंबर सोलह पे चलते हैं। यहाँ पे सेक्शन ए कंप्लीट होता है, सेक्शन बी है सामान्य विज्ञान सोलह से तीस। और जब लास्ट में आप आंसर दोगे मुझे आपके कितने सही हुए हैं, तो आपको सेक्शन ए में कितने क्वेश्चन ठीक हुए हैं पंद्रह में से वो बताना है, और सेक्शन बी में आपके कितने ठीक हुए हैं वो बताना है, और फिर आपको टोटल बताना है कि टोटल कितने राइट हुए हैं। ल्यूमेन किसका मात्रक है? जल्दी से आंसर दीजिएगा, सामान्य विज्ञान स्टार्ट है। ल्यूमेन जो है ये ज्योति फ्लक्स का मात्रक है, ऑप्शन जो बी है वो आपका करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर सत्रह, किस तापमान पर जल का घनत्व अधिकतम होता है? At which temperature is the density of water maximum? Option आपका डी राइट आंसर होगा, चार डिग्री सेल्सियस पर जल का घनत्व अधिकतम होता है। क्वेश्चन नंबर अठारह, सभी को आंसर करना है। प्रश्न जो है ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, समझने वाला प्रश्न है कि जिस ताप पर कोई ठोस पदार्थ ऊष्मा पाकर द्रव में बदलता है क्या कहलाता है? कोई ठोस पदार्थ ऊष्मा पाकर द्रव में बदलता है तो उसको बोलते हैं मेल्टिंग पॉइंट, उस ताप को। ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर होगा, वो गलनांक कहलाता है। सभी ने करेक्ट आंसर दिया है ना? चलिए क्वेश्चन नंबर आपके सामने उन्नीस डिस्कस हो रहा है। ध्वनि का प्रभाव मानव के कान में कितने समय तक रहता है? How long does the effect of sound last in the human ear? तो आपका ऑप्शन बी यहाँ पे करेक्ट होगा, एक बटा दस सेकेंड तक ध्वनि का प्रभाव मानव के कान में रहता है। चलें आगे, चलो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का जल्दी से आंसर देंगे। प्रकाश छोटे छोटे कणों से मिलकर बना है जिसे कहते हैं। ऑप्शन आपके सामने है परमाणु, neutron, positron, photon. Answer match करेंगे। क्या सभी ने ऑप्शन बी को आंसर दिया है? ऑप्शन डी, सॉरी, फोटोन आपका करेक्ट आंसर होगा। प्रकाश छोटे छोटे कणों से मिलकर बना है जिसे फोटोन कहते हैं। चलिएगा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है सामने इस स्क्रीन पर। कौन सा नियम दो विद्युत आवेशों के बीच लगने वाले बल से संबंधित है? Which law relates to the force exerted between two electric charges? Option है एम्पियर का नियम, कुलम्ब का नियम, फैराडे का नियम या फिर ओहम का नियम।
आंसर जल्दी से दीजिएगा, प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको रटा हुआ होना चाहिए। तो देखिएगा, दो विद्युत आवेशों के बीच लगने वाले बल से संबंधित नियम जो है ये कूलम्ब का नियम है। ऑप्शन आपका बी करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर 22 सामने, एक नॉटिकल मील बराबर होती है कितने किलोमीटर के बराबर होती है, ये आपको बताना है। एक नॉटिकल मील कितने किलोमीटर के बराबर है? ऑप्शन अगर आप सभी ने सी को आंसर दिया है 1.85 किलोमीटर, आपका आंसर जो है ये बिल्कुल राइट है। क्वेश्चन नंबर 23 है, दूध का पीएच मान लगभग कितना होता है? दूध का पीएच मान आपसे लगभग पूछा है, अप्रॉक्सीमेट। तो यहाँ पे जो आपका राइट आंसर होगा वो ऑप्शन बी होगा 6.4। और देखिएगा कुछ बुक्स में 6.6 भी दे रखा है, तो अप्रोक्सीमेट की कंडीशन में आपको 6.6 भी लगा सकते हो अगर ऑप्शन में 6.4 गिवन नहीं है, है ना, क्योंकि दोनों में से एक ही आपको ऑप्शन में देगा। करेक्ट है सभी का। चलिए क्वेश्चन नंबर 24 है सामने स्क्रीन पर, आधुनिक आवर्त नियम का प्रतिपादन किसने किया था? Who propounded the modern periodic law? Option आपका डी यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा, मौसले। आप देखिएगा आधुनिक आवर्त नियम यानी कि अगर मॉडर्न पीरियोडिक टेबल की बात करेगा तो मौसले आंसर होगा। अगर आपसे नॉर्मल पूछेगा आवर्त सारणी का प्रतिपादन किसने किया, पीरियोडिक टेबल का प्रतिपादन, तो आपका मेंडलीफ आंसर आएगा। परंतु अगर आपको मॉडर्न की बात करेगा आधुनिक, तब आपका आंसर होगा मोसले। Got it. अब यहाँ पर दो चीज़ें समझो कि जो मेंडलीफ की आवर्त सारणी थी वो क्या थी, ये परमाणु भार पर आधारित थी। परमाणु भार यानी कि एटॉमिक मास पर ये आधारित थी। और जो मोसले की आवर्त सारणी है ये क्या है, ये परमाणु क्रमांक यानी कि एटॉमिक नंबर पर आधारित है, परमाणु संख्या पर। ये क्वेश्चन है, ये एग्जाम में पूछे जाते हैं, ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर आपके सामने है 25, लोहा प्रचुर मात्रा में पाया जाता है, किसमें पाया जाता है बताइएगा? दूध में, अंडे में, फलों में, हरी सब्जियों में। सिंपल सा प्रश्न है, ऑप्शन डी करेक्ट आंसर होगा, ग्रीन वेजिटेबल्स में लोहा प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। क्वेश्चन नंबर 26 है सामने स्क्रीन पर, मुलायम कोयला के नाम से जाना जाता है, पीट कोयला, लिग्नाइट कोयला, एंथ्रासाइट कोयला, बिटुमिनस कोयला।
और जिन्होंने अभी तक लाइक नहीं किया है, मैं उम्मीद करूंगा सेशन पसंद आया होगा, लाइक ज़रूर कीजिएगा। अगर आपका कोई फ्रेंड army ki taiyari कर रहा है तो उसे हमारा सेशन ज़रूर शेयर करेंगे। और यदि आपको लगता है हमारा चैनल आपके लिए हेल्पफुल है तो सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा। मुलायम कोयला के नाम से जाना जाता है बिटुमिनस कोयला, ऑप्शन आपका डी जो है ये करेक्ट आंसर होगा। अब यहाँ पर दो तीन चीज़ें समझो। यहाँ पे आपका डी करेक्ट आंसर होगा। मुलायम कोयला यानी कि सामान्य स्तर का कोयला भी बोल सकते हैं, सामान्य स्तर का कोयला। पिट कोयला क्या है? सबसे निम्न कोटि का कोयला है, लो लेवल का कोयला है। इसके अंदर कार्बन की मात्रा बहुत कम होती है। लिग्नाइट कोयले को हम भूरा कोयला भी कहते हैं, ध्यान रखिएगा। और एंथ्रासाइट कोयला जो है ये सबसे उच्च कोटि का कोयला होता है, इसके अंदर कार्बन की मात्रा 90% से भी अबव होती है। Got it? चलिए क्वेश्चन नंबर 27 है जी स्क्रीन पर। सिगरेट लाइटर में निम्नलिखित में से कौन सी गैस प्रयुक्त होती है? Which of the following gases is used in cigarette lighters? Butane, methane, propane, radon. क्या आंसर कर रहे हो? क्या सभी ऑप्शन ए को आंसर कर रहे हैं? ब्यूटेन। सिगरेट लाइटर में ब्यूटेन गैस प्रयुक्त होती है, ऑप्शन ए आपका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 28 है सामने स्क्रीन पर, और 30 प्रश्नों के बाद आपको एक प्रश्न होमवर्क के लिए भी दिया है, होमवर्क भी लेकर जाना है। किसे काली मौत कहते हैं? What is called black death? Right answer यहाँ पे आपका ऑप्शन बी रहेगा, प्लेग को काली मौत भी कहा जाता है। ये बैक्टीरिया के कारण होने वाली बीमारी है। क्वेश्चन नंबर 29 है जी स्क्रीन पर। गाजर किस विटामिन का समृद्ध स्रोत होता है? Vitamin B, vitamin E, vitamin K या फिर vitamin A. Carrots are rich in which vitamin? Option आपका डी जो है ये करेक्ट आंसर होगा, विटामिन ए का स्रोत है। इसी के साथ क्वेश्चन नंबर 30 है आज का लास्ट क्वेश्चन, और इसके बाद आपको होमवर्क का क्वेश्चन भी लेकर जाना है, तो बने रहिएगा। क्वेश्चन नंबर 30 का आंसर दे दो पहले। पेस मेकर का संबंध किससे है? With whom is the pacemaker related? गुर्दे, हृदय, मस्तिष्क, यकृत। तो पेस मेकर का संबंध हृदय से है, हार्ट आपका ऑप्शन बी जो है ये करेक्ट आंसर होगा। क्या सभी ने ऑप्शन बी को आंसर किया है? मैं उम्मीद करूंगा सभी ने अपना आंसर बिल्कुल करेक्ट किया होगा।
तो दोस्तों ये थे आपके तीस प्रश्नों का टेस्ट। बताइएगा इस तीस प्रश्नों में आपका स्कोर कितना था, आपको क्वेश्चन की क्वालिटी कैसे लगी, हमारा पढ़ाया हुआ आपको कैसा लगता है। अगर कुछ कहना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको पढ़ाई के लिए टाइम टेबल का वीडियो चाहिए तो वो भी बता सकते हैं, हम टाइम टेबल का वीडियो भी बनाएंगे, कैसे आपको बुक कवर करनी है, कैसे आपको रिटर्न की तैयारी करनी है, जो भी नए विद्यार्थी हैं। होमवर्क का क्वेश्चन है आपका, who is the originator of the principle of mutation. Originator, उत्परिवर्तन के सिद्धांत का जन्मदाता कौन है? लैमार्क, अरस्तु, de Vries, Darwin. Answer comment box में दीजिएगा। तो दोस्तों ये थे आपके तीस प्रश्नों का टेस्ट। मिलते हैं कल किसी और अच्छे टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।